आज का हमारा टॉपिक है business ethics and its theories. इस वीडियो में हम बात करेंगे हमारे Business ethics की एंड उसकी theories की। I hope so आप सबको वीडियो पसंद आएगी। सो let's start कि Business ethics क्या होते हैं। तो यहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिख ही रहा है। सो, तो सबसे पहले हम देख लेते हैं बिजनेस क्या है। बिजनेस सिंपली है buying and selling as a way of earning money. Money को अर्न करने के लिए जो हम बाइंग एंड सेलिंग का प्रोसेस करते हैं, that's called business. बिल्कुल सिंपल सा जनरल सा मीनिंग है ताकि आप लोगों को समझ आए। एंड एथिक्स क्या होते हैं, तो बचपन से आप सब ही एथिक्स की बात करते हैं, पेरेंट्स भी बोलते हैं बी ऑनेस्ट, तो वो क्या है आपका एथिक्स है। और ये लॉ के द्वारा एप्लीकेबल नहीं होते, सो don't be worried कि कोई भी गवर्नमेंट है या कोई भी लॉ है वो हमारे ऊपर एप्लीकेबल करेंगे कि आपको ऐसे ही करना है, तो ये एथिक्स में नहीं आते, एथिक्स टोटली डिफरेंट होते हैं। तो एथिक्स क्या होता है basically the study of what is right and wrong in a human behaviour. तो सिंपली ये होता है कि ह्यूमन बिहेवियर में हम स्टडी करते हैं कि क्या सही है क्या गलत है। तो जनरली आप भी अपनी लाइफ में बहुत सारी ऐसे डिसीजंस लेते हैं जिसमें आप ये देखते हैं कि अगर मैं ऐसा काम करूंगा तो वो सही हो जाएगा, अगर ऐसे काम होगा तो वो गलत हो जाएगा। तो यही है हमारे एथिक्स जो हमें बताते हैं कि हाँ, क्या सही है और क्या गलत है। तो वैसे ही अगर मैं बिजनेस के एथिक्स की बात करूँ तो ये क्या है, ये है it is a set of moral values. तो यहाँ पर एक पूरा सेट बना हुआ है मोरल वैल्यूज का, स्टैंडर्ड्स का और नॉर्म्स का, which govern the activities of a businessman. तो एक बिजनेसमैन जो भी एक्टिविटीज़ को फॉलो कर रहा है, उसमें जो भी वो मॉरल्स वैल्यूज़ को यूज़ कर रहा है, स्टैंडर्ड्स को यूज़ कर रहा है, नॉर्म्स को यूज़ कर रहा है, जिसकी वजह से उसे ये पता चल रहा है कि वो सही डिसीजन ले रहा है या गलत ले रहा है। ऑब्वियसली अगर सही ले रहा है तो उसका बिजनेस कहीं ना कहीं ग्रो करेगा, अगर वो गलत डिसीजन ले रहा है that mean वो गलत डायरेक्शन में जा रहा है, जिसका रिजल्ट भी क्या आने वाला है, गलत आने वाला है। तो अगर मैं ओवरऑल लेकर चलूँ तो Business ethics क्या हैं, वो सारे सेट हैं मॉरल वैल्यूज़ के जो एक बिजनेसमैन को हेल्प करते हैं उसके बिजनेस को ग्रो करने में, आगे लेके जाने में, डेवलप करने में। और इसके साथ साथ यहाँ पे मैंने आपको एक डेफिनेशन भी दी है जो कार्टर मैक नामरा ने दी है। तो उसके अकॉर्डिंग उसने क्या बोला है कि Business ethics की क्या है, what is right और wrong in a work place. तो वर्क प्लेस पे जहाँ पे भी बिजनेस सेटअप किया गया है, जहाँ पे भी उसकी प्रोसेसिंग हो रही है, वर्क हो रहा है, तो वहाँ पर ये जान लेना कि क्या सही हो रहा है क्या गलत हो रहा है। And doing what is right, कि क्या है जो बिल्कुल सही है, किसको लेकर जो भी वहाँ पर प्रोडक्ट एंड सर्विसेज प्रोवाइड की जा रही है। साथ में ये देख लेना, ये पता कर लेना कि जो हमारा रिलेशनशिप है किसके साथ, स्टेक होल्डर्स। तो स्टेक होल्डर में मेनली हमारे कंज्यूमर, कस्टमर्स, हमारे जो बायर्स हैं या हमारे जो एम्प्लॉयज़ हैं वे, तो वो सभी को इंक्लूड करके हमारे क्या बनते हैं, स्टेक होल्डर्स। तो उनके साथ जो रिलेशनशिप है उसके बारे में पता कर लेना कि वो उनके साथ जो भी हमारा रिलेशन है वो सही है या गलत वे में चल रहा है, तो वो सारा हमारा किसमें आता है, Business ethics में आता है। और साथ में जो एक बिजनेसमैन है उससे हम एथिक्स को लेके क्या एक्सपेक्ट करते हैं, तो मेनली एज अ कस्टमर अगर मैं लगाकर चलूँ तो कस्टमर के बिहाफ पे आप क्या चाहेंगे कि जो एक बिजनेसमैन है वो क्या करे, ट्रू इंफॉर्मेशन दे रिगार्डिंग प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज। ठीक है, तो जो भी आप किसी भी कंपनी से प्रोडक्ट ले रहे हैं या कोई भी सर्विस आप ले रहे हैं तो आप क्या चाहेंगे कि आपको ट्रू इन्फॉर्मेशन मिले। तो एक बिजनेसमैन का क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है अपने कस्टमर के रिगार्डिंग कि वो अपने कस्टमर को एक ट्रू इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करे और साथ में क्या दे, वो अपने कस्टमर को पूरी फ्रीडम दे, पूरा उसको हक दे कि वो अपनी मर्जी से जो भी प्रोडक्ट या सर्विसेज वो लेना चाहता है वो ले सके। उसके ऊपर कोई इन्फोर्स ना करे, कोई धक्का ना करे, कोई ज़बरदस्ती ना करे या उसको कोई ऐसी कंडीशन में ना डाले कि उसके लिए मुश्किल हो जाए चूज़ करना। तो फुल फ्रीडम दे और साथ में क्या करे कि उसको क्वालिटी प्रोडक्ट प्रोवाइड करे एट रीजनेबल प्राइस पे। तो ऐसा नहीं हो कि क्वांटिटी कम दे दी, प्राइस ज़्यादा ले लिया, या फिर क्वालिटी चीप कर दी और प्राइस ज़्यादा कंज्यूम कर लिया। तो ये सब एक बिजनेसमैन के एथिक्स में नहीं आते हैं। तो बेसिकली एक बिजनेसमैन से क्या एक्सपेक्ट किया जाता है एथिक्स को लेके कि एक तो वो ट्रू इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करे और साथ में जो उसके कस्टमर है उसको फ्री चॉइस दे और क्वालिटी प्रोडक्ट्स प्रोवाइड करे एट रीजनेबल प्राइस पे। ठीक है, इसके अलावा और भी बहुत सारे Business ethics आते हैं, लेकिन इन एग्जाम्पल के लिए ये दो तीन रखे हैं ताकि आपको थोड़ा सा समझ आए कि Business ethics क्या होते हैं। तो ये हमारे जो Business ethics हैं मेनली डिपेंड करते हैं उसकी थ्योरीज पे। तो Business ethics को लेके कुछ थ्योरीज दी गई हैं। तो बेसिकली हमारे पास तीन थ्योरीज रहती हैं। तो फर्स्ट वाली है हमारी virtue based theory एंड दूसरी है हमारी normative theories एंड तीसरी है हमारी Descriptive ethical theories. तो आज हम इन तीनों थ्योरीज के बारे में बात करेंगे ताकि आपको समझ लगे कि इन तीनों थ्योरीज के थ्रू वो Business ethics के बारे में क्या समझाना चाहता है। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे हमारी Descriptive ethical थ्योरी के बारे में। तो यहाँ पे आपको वर्ड से ही मे बी जनरली क्लियर हो रहा होगा कि डिस्क्रिप्टिव है मतलब वो डिस्क्राइब कर रहा है। तो किस चीज़ को डिस्क्राइब कर रहा है, तो यहाँ पे वो डिस्क्राइब कर रहा है मॉरलिटी को। किसकी मॉरलिटी है यहाँ पे, या तो वो एक इंडिविजुअल हो सकता है या हो सकती है कोई ऑर्गेनाइजेशन। तो जैसा कि हमने मीनिंग में भी बात करी थी कि एक ऑर्गेनाइजेशन है जो क्या कर रही है, अपने जो सेट ऑफ मॉरल्स हैं उनको यूज़ करके, उनको अंडरस्टैंड करके ये जानने की कोशिश कर रही है कि जो भी वो डिसीजन ले रही है वो राइट है या रॉन्ग है, या उसका जो रिजल्ट आने वाला है वो कैसा आने वाला है। ठीक है, तो ये जो डिस्क्रिप्टिव थ्योरी है ये भी यही एक्सप्लेन कर रही है कि एक पर्सन की या एक इंडिविजुअल की जो भी मॉरलिटी को लेकर स्टडी है या डिस्क्रिप्शन है वो हम इस थ्योरी के थ्रू डिस्क्राइब कर सकते हैं। ठीक है, तो इसमें प्रेजेंटेशन भी दी जाती है, जो भी फैक्ट्स हमारे निकलते हैं किससे रिलेटेड होते हैं, वो हमारी स्पेसिफिक एथिकल एक्शन से रिलेटेड होते हैं जो भी उस ऑर्गेनाइजेशन ने या इंडिविजुअल पर्सन ने लिए हुए होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो हमारी थ्योरी है ये हमें हेल्प करती है या फोकस करवाती है किस पर, कि अंडरस्टैंड किया जा सके किस चीज़ को, कि what is happening in behaviour. तो एक इंडिविजुअल पर्सन में या ऑर्गेनाइजेशन में बिहेवियर को लेके क्या चेंजेस हो रहे हैं या क्या हैपनिंग हो रही है, जो भी उसने एक्शन लिए उस एक्शन लेने की वजह से क्या हुआ, जो डिसीजन लिए उसका क्या रिजल्ट निकला, या वो डिसीजन लेने के बाद क्या-क्या चेंजेस आए। ठीक है, जो भी ऑर्गेनाइजेशन है उसमें जो भी पॉलिसीज़ यूज़ की जा रही हैं या अडोप्ट की गई हैं, जो भी प्रैक्टिसेस की जा रही हैं, उन सब का क्या इफ़ेक्ट पड़ रहा है। तो एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में बहुत से ऐसे मेंबर्स होते हैं, एम्प्लॉयज़ भी होते हैं, टॉप मैनेजमेंट भी होती है, मिडिल मैनेजमेंट है, लो मैनेजमेंट है, एम्प्लॉयज़ है, वेज वेज बहुत सारे पर्सनस होते हैं और उन सारे पर्सनस के साथ आपका बिहेवियर कैसा है, आप जब टॉप मैनेजमेंट कोई भी डिसीज़न ले रही है तो उस डिसीज़न की वजह से क्या इम्पेक्ट पड़ा, तो वो सारी स्टडी जो है वो Descriptive ethical थ्योरी में की जाती है। इस थ्योरी को बेसिकली हम लोग कंपैरेटिव एथिक्स थ्योरी के नाम से भी जानते हैं। तो कंपैरेटिव का मतलब भी आप यहाँ पे देख सकते आ रहे हैं कि कंपैरिजन है इसका मतलब। तो इसमें क्या कर रहा है वो कंपैरिजन कर रहा है, किसका किससे कंपैरिजन कर रहा है, वो कंपैरिजन कर रहा है कि पास्ट में हमने कौन से एथिक्स यूज़ किए और प्रेजेंट में कौन से एथिक्स यूज़ किए। तो हम कंपैरिजन करके देखते हैं कि किसका रिजल्ट ज़्यादा बेटर आया, या हम ये देखते हैं कि एक सोसाइटी में कैसे एथिक्स यूज़ हो रहे हैं और दूसरी सोसाइटी में कैसे एथिक्स यूज़ हो रहे हैं। तो कई बार क्या रहता है कि कोई बिजनेस की पॉलिसी कैसी रहती है, कोई दूसरी बिजनेस की पॉलिसी कैसी रहती है। तो वो ये देखते हैं कि किस बिजनेस की पॉलिसी ज़्यादा बेटर थी एंड किसकी जो मार्केट में गुडविल थी वो इंक्रीज़ हो रही है और कौन सी ऐसे डिसीजंस उसने लिए जिसकी वजह से वो ज़्यादा फेमस हो रहे हैं। तो ये कंपैरिजन हम ये जो हमारी Descriptive ethical थ्योरी है इसके थ्रू करके हम लोग जान सकते हैं। एंड इसके अलावा ये थ्योरी एक्सप्लेन करती है कि जो हमारे एथिकल डिसीजंस हैं वो एक्चुअली कैसे होने चाहिए, कि एक बिजनेसमैन जब बिजनेस में एंटर कर रहा है, कोई भी न्यू इंटरप्राइज सेटअप कर रहा है, तो उसको अपने जो एथिकल डिसीजंस हैं वो कैसे लेने चाहिए एंड उन जो भी एथिकल डिसीजंस उसने लिए हैं उनका क्या इम्पेक्ट पड़ने वाला है। ठीक है, तो क्या उसका इफेक्ट पड़ेगा और उस इफेक्ट की वजह से जो लास्ट में आउटकम निकल के आएगी वो क्या निकल के आएगी। That mean आपने स्टार्टिंग में कुछ सोचा एंड उसको सोच के आपने कुछ इम्प्लीमेंट किया एंड इम्प्लीमेंट करने के बाद आपके पास क्या आउटकम आई, तो वो सारी स्टडी जो है, वो सारी जो एक्सप्लेनेशन है वो Descriptive ethical थ्योरी के में दी गई है कि ये थ्योरी आपको डिस्क्राइब करती है कि करने से पहले आपको ये देखना है कि जो आप करने जा रहे हैं वो करने से आपको क्या एंड में रिजल्ट मिलने वाला है। तो वो चीज़ आपने पहले ही सोचनी है कि आपने कैसे एक्शंस करने हैं, कैसे डिसीजन लेने हैं, कौन सी पॉलिसीज आपने अप्लाई करवानी है, कैसे आपने प्रैक्टिसेस करनी है अपनी ऑर्गेनाइजेशन में। तो ये सब इस थ्योरी के थ्रू डिस्क्राइब किया गया, ठीक है। अब हम इसके बाद बात करेंगे हमारी virtue based theory की। तो virtue का मेन मतलब क्या होता है, इसका मेन जो रिलेशन रहता है वो हमारी हैबिट से रहता है। हमारी का मतलब है यहाँ पे हमारी खुद की हो सकती है या हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन है उसकी रह सकती है कि हमारी पर्सनैलिटी कैसी है, तो उस तरीके से हम इसको डिफाइन कर लेते हैं। अगर मैं जैसे एग्जांपल लेके चलूँ, सपोज करो यहाँ पे हैबिट का मतलब ये नहीं है कि मुझे डांस करना अच्छा लगता है या मुझे गाना गाना अच्छा लगता है, वो हैबिट का मतलब नहीं है। यहाँ पे हम इंटरनल हैबिट्स की बात कर रहे हैं जो अपने आप से हमारे अंदर आती हैं। जैसे हमें झूठ बोलने से नफरत है, हम झूठ नहीं बोल सकते हैं, तो इस टाइप की कि हमें हमेशा ईमानदार रहना है, बी ऑनेस्ट विद अदर्स, तो इस टाइप की जो हैबिट्स है यहाँ पे उनकी बात की गई है कि एक इंडिविजुअल के अंदर जब ऐसी वाली हैबिट्स रहती हैं तो उन हैबिट्स का क्या इफेक्ट पड़ता है, तो वो इस थ्योरी में डिफाइन किया गया है। इस थ्योरी में बेसिकली यही बताया गया है कि आपको अटेन करना है उन सारी हैबिट्स पे जो आपके अंदर आपके अंदर हैं एंड उनका जो इफेक्ट है आपकी होल लाइफ के ऊपर या आपके बिजनेस के ऊपर पड़ने वाला है। तो इस थ्योरी में बेसिकली क्या है कि एक पर्सन जो भी उसकी वर्चुअस करेक्टर्स रहते हैं, जैसे ईमानदारी वाला कि हमेशा सच बोलना है, किसी के साथ फ्रॉड नहीं करना है, हमेशा सच के रास्ते पर चलना है, या बेसिकली हम कह सकते हैं जैसे गांधीगिरी थी तो वैसे ही अहिंसा के रास्ते पर चलना है। तो ये सारे डिसीजन उसके लिए क्या है कि मुझे हमेशा कुछ भी सिचुएशन आ जाए ऐसे ही डिसीजन ले, लेते रहना है। तो ये जो है वो उसके एथिक्स बन रहे हैं यहाँ पर। तो यहाँ पे इंसान क्या कर रहा है, वो डिटेल में नहीं जा रहा कि मैं क्या करूँगा और उसके बाद क्या प्रोसेस होगा, उसका क्या रिजल्ट निकल के आएगा, तो वो इस सारे झंझटों में नहीं पड़ता। वो सिंपली ये देखता है कि हाँ भाई ये जो है मेरा एथिक है और इसके अकॉर्डिंग मुझे काम करना है, फिर चाहे उसका रिजल्ट कुछ भी निकले, ठीक है। तो ऐसे जो करेक्टर्स रहते हैं तो वो बेसिकली किसी भी बिजनेसमैन को कभी डूबने नहीं देते हैं, एंड में उसको प्रॉफिट की तरफ ही लेके जाते हैं। फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे टाटा की एग्जांपल ले सकते हो कि जैसे आपको पता भी होगा कि पाकिस्तान के साथ कुछ उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट किया था कार्स को लेके, बट जब उन्होंने देखा कि जो इक्कीस जो 26/11 वाला केस हुआ था एंड उसके बाद उन्होंने वो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दिया था कि उन्होंने बोला कि मुझे मेरा भारत देश ज़्यादा प्यारा है, एंड उसके बाद उन्होंने वो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दिया था। तो यहाँ पे क्या था, उनके जो वर्चुअस थे, उनकी जो हैबिट थी या उनकी जो पर्सनैलिटी थी वो कहीं ना कहीं इस एग्रीमेंट की वजह से इफेक्ट हो रही थी। तो उन्होंने अपने देश को पहले रखा एंड अपनी मॉरल वैल्यूज़ को देखा, उसने ये नहीं देखा कि कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करने की वजह से उनको कितना लॉस होगा, लेकिन कहीं ना कहीं आज अगर आप देखो तो उनका यही करेक्टर था जो उनको डिवेल्प कर रहा है। तो ये ही जो बातें हैं इस थ्योरी के थ्रू डिस्क्राइब की गई हैं कि आपको हमेशा क्या करना है, सही रास्ते पे चलना है, ऑनेस्टी के रास्ते पर चलना है, तो इससे क्या होगा, आप सही ढंग से डिवेल्प कर पाएंगे। तो बेसिकली यहाँ पे मॉरल करेक्टर के ऊपर ज़्यादा स्ट्रेस दिया गया है, ना कि राइट एक्शंस के ऊपर, कि आप क्या एक्शन ले रहे हैं उसके ऊपर इतना स्ट्रेस नहीं है, लेकिन आपके जो मॉरल कैरेक्टर्स हैं उनको आप अपनी लाइफ में, अपने बिजनेस लाइफ में एप्लीकेबल कर रहे हैं, इसके ऊपर उसने ज़्यादा स्ट्रेस दिया है। Then उसके बाद हमारी तीसरी आती है normative theories. तो normative theories में बात की गई है, बेसिकली इसका जो मेन मीनिंग है वो क्या है कि गाइड करना है या कंट्रोल करना है। तो यहाँ पे हम जो भी बिजनेस एक्टिविटी कर रहे हैं उनको हमें गाइड करना है या कंट्रोल करना है, कैसे? थ्रू हमारे मॉरल स्टैंडर्ड्स। तो यहाँ पे जो हमारी नॉर्मेटिव थ्योरी है वो हमारे एथिक्स की ही एक ब्रांच होती है जो गाइड करती है ह्यूमन कंडक्ट्स को। तो जो भी ह्यूमन कंडक्ट्स होते हैं उनको किस रास्ते पर चलाना है वो हम नॉर्मेटिव थ्योरी के थ्रू डिस्क्राइब करते हैं, क्योंकि ये जो थ्योरी रहती है इसमें सेट होते हैं हमारे कुछ मॉरल स्टैंडर्ड्स के जो हमें हेल्प करते हैं ये डिटरमाइन करने में कि क्या सही है और क्या गलत है। ठीक है, तो इसके साथ साथ जो हमारी नॉर्मेटिव theories है उसको भी आगे कुछ अलग कैटेगरीज में डिफाइन किया गया है। तो यहाँ पर जो ये थ्योरी है बेसिकली क्या है, फंडामेंटल प्रिंसिपल्स का सेट है जिसमें आप अपने मॉरल राइट्स को, अपनी लाइफ और लिबर्टी को लेकर यूज़ करते हैं एंड जो आपके ह्यूमन बिहेवियर है उसको गाइड करती है, उसको कंट्रोल करती है और उनको ये बताती है कि क्या चीज़ सही होने वाली है और क्या चीज़ गलत होने वाली है। तो इसके लिए एक गोल्डन रूल बताया गया है एग्जाम्पल के लिए। तो वो क्या कहता है कि we should treat others the same way that we want others to treat us. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है एंड बहुत ही अच्छी लाइन है कि आपको दूसरों के साथ वैसे ही ट्रीट करना है जैसा कि आप चाहते हो कि दूसरे आपके साथ करें। तो नॉर्मेटिव थ्योरी के थ्रू यही वो बताना चाहता है कि आपको ये देखना है कि जो आपको सही लग रहा है, जो आप कर रहे हो, वो ही अगर सेम दूसरा पर्सन आपके साथ करे तो क्या आपको वो सही लगेगा? तो जैसा आप दूसरों से एक्सपेक्ट कर रहे हो तो वैसा ही पहले आपको भी करना पड़ेगा। तो नॉर्मेटिव थ्योरी में उसने अलग अलग वे से इसको डिस्क्राइब किया गया है। एक उसने टेलीलॉजिकल थ्योरी के थ्रू इसको डिस्क्राइब किया है, दूसरी डेंटोनोलॉजिकल थ्योरी के थ्रू इसको डिस्क्राइब किया और कुछ अदर थ्योरीज उसने दी हैं जिसमें उसने स्टॉक होल्डर थ्योरी बताई है, स्टेक होल्डर थ्योरी बताई है एंड सोशल कॉन्ट्रैक्ट theories बताई हुई हैं। एंड अगर मैं टेलीलॉजिकल थ्योरी की बात करूँ तो इसमें egoism and utilitarian and utilitarianism काफ़ी सारी थ्योरीज उसने बताई हैं। तो हम ट्राई करेंगे कि नेक्स्ट वीडियो में हम आपको पूरे एक्सप्लेन करके समझाएं कि जो normative theories है जिसमें वो बताना जा रहा है कि आपको कैसे ये डिसाइड करना है कि क्या चीज़ सही है और क्या चीज़ गलत है, उसको उसने अलग-अलग कैटेगरीज में डिफाइन करके अलग-अलग theories के थ्रू बताने की कोशिश करी है। तो आज की बेसिकली इतनी ही theories थी। तो I hope so आपको वीडियो समझ आएगी। Thank you very much.